PHOTOGRAPHY क्या है? फोटोग्राफी दो ग्रीक शब्दों, फ़ोटो और ग्राफ से बना है, यानी फोटोग्राफी का अर्थ है फ़ोटो, यानी प्रकाश, और उसकी मदद से ग्राफ का बनाना, यानी चित्र का बनाना। बेसिकली फोटोग्राफी में होता यह है कि जो भी वस्तु है, उस वस्तु से टकराकर लौटने वाली किरणें जो लेंस है, लेंस के ज़रिए कैमरे के अंदर नेगेटिव या फ़िल्म या डिजिटल सेंसर तक पहुँचती हैं और वस्तु की तस्वीर बन जाती है। नेगेटिव फ़िल्म में तस्वीर केमिकल प्रोसेस से, यानी जो फ़िल्म में लगे हुए फ़ोटो सेंसिटिव केमिकल होते हैं, उनके कारण बनती है, जबकि डिजिटल कैमरे में ये काम इलेक्ट्रॉनिक विधि से इमेज सेंसर करता है। यानी फोटोग्राफी में आपको जो भी करना है, प्रकाश यानी लाइट की मदद से करना है। चित्रकार अपनी चित्रकारी रोशनी में करता है, लेकिन फोटोग्राफर अपनी चित्रकारी रोशनी से करता है। फोटोग्राफी में रोशनी एक रॉ मटेरियल या कच्चे माल की तरह होता है, जिसके इस्तेमाल करके फ़ोटो बनाई जाती है। इस तरह फोटोग्राफी रोशनी के उपयोग करने की कला है। आप लाइट यूज़ करने का स्किल जितना विकसित करेंगे, आपकी फोटोग्राफी उतनी ही विकसित होती चली जाएगी। बात करते हैं फोटोग्राफी के इतिहास की। camera का जो पुराना रूप है, उसे ऑब्स्क्योरा कहते हैं। camera ऑब्स्क्योरा के रूप में सोलहवीं शताब्दी में अस्तित्व में आ चुका था। ये यूरोप के कलाकारों द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला एक डार्क चैम्बर यानी अंधेरा कमरा होता था। इसमें एक छोटा सा छेद रहता था और छेद के सामने डार्क चैम्बर के अंदर सफ़ेद दीवार या पर्दा होता था। छेद से होकर बाहर के दृश्य या जो सब्जेक्ट है, जो वस्तु है, उससे परिवर्तित होकर प्रकाश डार्क चैम्बर में अंधेरे कमरे में प्रवेश करती थी और पर्दे पर दृश्य या सब्जेक्ट की छाया आकृति बनती थी। ये तस्वीर अस्थायी होती थी, यानी परमानेंट नहीं होती थी और तभी तक रहती थी जब तक डार्क रूम के अंदर प्रकाश आता था। पहली बार एक डच वैज्ञानिक विल्हेम होमबर्ग ने सोलह में अपने प्रयोगों में पाया कि सिल्वर नाइट्रेट और सिल्वर क्लोराइड या सिल्वर ब्रोमाइड ऐसे केमिकल्स का कुछ स्वरूप उनके ऊपर प्रकाश पड़ने से बदल जाता है, यानी उसमें फोटोकेमिकल बदलाव आते हैं।
इसी तथ्य का, इसी फाइंडिंग का लाभ उठाकर camera ऑब्स्क्योरा में बनने वाली छाया आकृति को उन केमिकल्स की मदद से, यानी सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर ब्रोमाइड की मदद से स्थायी चित्र में बदलने का आइडिया सूझा। 1816 में फ्रांस के Joseph Nicéphore Niépce ने camera ऑब्स्क्योरा में बनने वाले चित्र के लिए साधारण कागज़ की बजाय सिल्वर क्लोराइड के लेप चढ़े कागज़ का इस्तेमाल किया। ये चित्र सिल्वर क्लोराइड में लगे कागज़ पर स्थायी रूप से अंकित हुआ और इस तरह दुनिया में पहली बार फ़ोटो को स्थायी रूप से कागज़ पर प्राप्त करने की तकनीक ईजाद हुई। इस तरह निप्स ने व्यवहारिक फोटोग्राफी की नींव डाली। उन्होंने अपनी इस फोटोग्राफिक प्रोसेस को हीलियोग्राफी का नाम दिया। निप्स के बाद उनके काम को फ्रांस में ही लुई जैग मैंडी डैगियर ने आगे बढ़ाया। लुई डैगियर ने इस प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को और आसान बनाकर उसका व्यावसायिक इस्तेमाल संभव किया। लुई डैगियर की विकसित हुई फोटोग्राफी प्रक्रिया डैगियर टाइप के नाम से प्रसिद्ध हुई और उनके बनाए हुए फोटोग्राफ डैगियर टाइप तस्वीरें कहलाई। इसमें सिल्वर कोटेड कॉपर प्लेट का इस्तेमाल किया जाता था। दुनिया में अठारह से लेकर 1860 तक इसी विधि से फ़ोटो तैयार किए गए और इसके बाद कोलोडियन मेथड का दौर आया, जिसका आविष्कार इंग्लैंड के फ्रेडरिक स्कॉट आर्चर ने किया। इस विधि में फ़ोटो सेंसिटिव मटेरियल को गीले, चिपचिपे रूप में इस्तेमाल किया जाता था, इसलिए इसे कोलोडियन वेट प्लेट प्रोसेस कहा गया। ये फोटो नेगेटिव का उस जमाने के हिसाब से सुधरा हुआ रूप था। फोटोग्राफी की विधियाँ 19वीं शताब्दी तक लोकप्रिय नहीं हो पाई थीं। 20वीं शताब्दी यानी 1900 की शुरुआत तक अपनी जटिल और लंबी प्रक्रियाओं के कारण ये आम लोगों के वश के बाहर थी। इस समय तक camera लकड़ी के एक भारी बक्से की शक्ल में होता था। 20वीं शताब्दी फोटोग्राफी में क्रांति का दौर लेकर आई, जब अमेरिका के George Eastman ने ईस्टमैन कोडक कंपनी की स्थापना कर छोटे और हल्के फोटोग्राफी रील वाले कोडक कैमरे बनाने शुरू किए। सन 1900 में कोडक के ब्राउनी बॉक्स camera ने आकर फोटोग्राफी की दुनिया में उस जमाने के हिसाब से क्रांति ला दी। हम अपने पुराने फ़िल्म रील वाले कैमरों में जो रील लगाया करते थे, उसका आविष्कार इसी ईस्टमैन कोडक ने किया था। फिर बाज़ार में लाइका और आर्गस जैसी camera बनाने वाली दूसरी कंपनियाँ भी आ गईं। ये था ब्लैक एंड व्हाइट फ़ोटो का जमाना। लेकिन फिर जल्द ही 1935 में कोडक ने कोडक क्रोम कलर फ़िल्म पेश की और इसके बाद कलर फ़ोटो युग की शुरुआत हुई।
एसएलआर लेंसों में सुधार हुए और इस तरह कैमरों में लगातार सुधार होते गए। सुविधाएँ और फीचर्स कैमरे के साथ जुड़ते गए और फिर डिजिटल तकनीक विकसित होने लगी। 1980 के दशक में फोटो रील की जगह डिजिटल इमेज सेंसर वाले डिजिटल कैमरों ने ले लिया। ये सही मायने में फोटोग्राफी की दुनिया में एक जन क्रांति थी, क्योंकि उसके बाद फोटोग्राफी हर आम आदमी के हाथों तक पहुँच गई। अब कैमरे में रील लोड करने और फिर डार्क रूम में निगेटिव से फोटो तैयार करने की जो बाध्यता थी, जो मजबूरी थी, वो खत्म हो गई। डिजिटल कैमरों के साथ साथ डेस्कटॉप, लैपटॉप और कंप्यूटरों के सुलभ हो जाने से हर किसी के लिए फोटोग्राफर बनना संभव हो पाया है। हिमाचल स्टूडियो सोलन की ओर से आप सबको अंतर्राष्ट्रीय फोटोग्राफी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ।